सब्सक्राइब कीजिए Shabd Samrat न्यूज़ चैनल को और बेल आइकन को भी दबाइए लेटेस्ट न्यूज़ सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, Shabd Samrat न्यूज में आपका स्वागत है। मुंबई से सटे उल्हासनगर में सिंधी समुदाय का 40 दिवसीय अखंड ज्योति महोत्सव चालिया पर्व 9 सितंबर को समापन हुआ। सिंधी समाज 40 दिनों तक व्रत उपवास रखकर पूजा अर्चना के साथ सुबह शाम झूलेलाल कथा का श्रवण भी करते हैं। इस महोत्सव में झूलेलाल मंदिरों को विशेष रूप से सुसज्जित किया जाता है तथा मंदिरों में कथा, आरती, भजन कीर्तनों के साथ धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन रहता है। दीप प्रज्वलन होते हैं। इन व्रतों के दिनों में महिलाएं प्रतिदिन चार या पांच मुखी आटे का दीपक अपने घरों से लेकर भगवान की पूजा करती है। साथ ही मनोकामनाएं मांगने वाली महिलाएं अपने घर से चावल, इलायची, मिस्त्री व लौंग लाकर झूलेलाल भगवान की आराधना करती है। मटकी और बहराणा साहेब का आयोजन भी होता है। जीवन को सुखी बनाने एवं लोक कल्याण के लिए यह व्रत महोत्सव मनाया जाता है। भगवान झूलेलाल के इस पर्व में जल की आराधना की जाती है। यह सिंधी समुदाय का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इन दिनों भगवान झूलेलाल वरुणदेव का अवतरण करके अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। जो भी लोग 40 दिन तक विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं, उनके सभी दुख दूर हो जाते हैं। सिंधी समुदाय का सबसे बड़ा धार्मिक आयोजन भगवान झूलेलाल चालिया महोत्सव ही माना जाता है। छिहत्तर सालों से प्रज्वलित अखंड ज्योत को साक्षी मानते हुए किया जाने वाला 40 दिन का व्रत दुनिया के किसी भी मजहबी व्रत से ज्यादा लंबे अंतराल तक चलने वाला व्रत त्योहार माना जाता है। 9 सितंबर 2024 को मटकी मेले का आयोजन संतों महात्माओं के सानिध्य में संपन्न हुआ। उल्हासनगर कैंप पाँच के पूज्य चालिया साहब मंदिर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। आज करीबन पचास हजार भक्तों ने सिर पर मटकी रखकर जल देवता की पूजा कर मटकी को डोट चालिया मंदिर और कल्याण स्थित नदी के जल में प्रवाहित किया। हर साल की तरह इस साल भी शिवसेना उल्हासनगर शहर शाखा के माध्यम से चालिया साहब समाप्ति।